राधे राधे, आप सभी का geeton ki sargam में बहुत बहुत स्वागत है। तो आने वाली है देवउठनी एकादशी। तो आज मैं आपको बताऊंगी मारने बनाना, क्योंकि देवउठनी एकादशी के दिन मारने भी बनाए जाते हैं और देवता कैसे उठाए जाते हैं बहुत सारे जो हमारी बहन बेटियां हैं, बहुएं हैं, उनको पता नहीं होता, तो इसलिए सिर्फ फॉर्मेलिटी हो जाती है, क्योंकि मारने भी नहीं बनाए जाते और मकान भी इस तरह के होते हैं तो कोई किसी को शौक भी नहीं रहा इतना बनाने का। लेकिन अगर हमें बनाने आए तो शायद हमारी बहू बेटियां जो है कोशिश कर सकती हैं। तो मैंने सोचा कि चलिए आज आपको मैं मारना बना बताती हूँ, आप जैसे मैं बनाती जाऊँ उसको फॉलो कर, करें और फिर मारने बनाकर देवता जरूर उठाएं अपने घर में। तो चलिए शुरू करते हैं इस प्रोसेसिंग को। सामान मेरे पास पूरा उपलब्ध है।
तो चलिए जैसे मैं बताती जा रही हूँ वैसे ही आप Mandana बनाएं devuthani ekadashi का। कई घरों में क्या होता है कि जो मारने होते हैं वो दीवार पे बनाए जाते हैं, कईयों के फर्श पे, कईयों के दीवार और फर्श दोनों पे बनाए जाते हैं। तो अगर फर्श पे बनाते हैं तो सबसे पहले उस जगह को बहुत अच्छे से कपड़े साफ़ कर लें और गेरू का एक पेस्ट बना लें और साथ में खड़िया का। अगर आपका फर्श सफ़ेद है तो फिर आप खड़िया को काम में ना लें, क्योंकि खड़िया से अगर आप डिज़ाइन बनाएंगे तो वो सफ़ेद फर्श पर नहीं दिखेगा। देखिए आपने देखा होगा कि आज पहले जो है ना मकान कच्चे हुआ करते थे, तो कच्चे मकानों में लिपाई होती थी, उसके बाद जो मारने बनते थे उनको देखकर मन खुश हो जाता था, ऐसा लगता वाह क्या चीज़ है। लेकिन आज हम धीरे धीरे अपनी संस्कृति को भूलते जा रहे हैं। हमारे हिंदू धर्म में तो मारनों का बहुत महत्व है, लेकिन हम इनको भूल गए हैं। क्यों? क्योंकि पक्के मकान बन गए हैं और आधुनिकता में हम इतने ज़्यादा खो गए हैं कि हम बाजार से लाई चीज़ों से अपने घर को सजाते हैं, लेकिन कभी भी इन मारनों को नहीं देखते कि देखने में कितना सुंदर लगते हैं। तो सबसे पहले मैं बना रही हूँ भगवान का घर, क्योंकि घर तो देखिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये मैंने थोड़ा घर बनाकर तैयार कर दिया। इस तरह से आप घर बना लें। बनाने के लिए हमें पहले जगह देखनी होती है कि, क्योंकि पूजा के लिए जो दिशा होती है वो बहुत ज़रूरी होती है, जैसे कि पूरब दिशा, उत्तर दिशा। तो वैसे भी मारने जो होते हैं खुले में बनते हैं, जैसे चौक में बना दिया, जैसे आंगन और बरामदे में बना दिया, जगह ना हो तो बालकनी में बना लें, और इतनी जगह भी ना हो तो जहाँ हम पूजा करते हैं ना वहाँ मारने बनाएं, वहाँ अपने देवों को उठाएंगे। तो इसके लिए आप Mandana बना लें, और Mandana जो है ना सुबह या फिर दोपहर में तीन चार बजे तक बनाकर तैयार कर लें, क्योंकि फिर संध्या के बाद जब देवता उठाते हैं तो उस समय हमारा पूरा सामान तैयार रहे जो कि देवता उठाने के काम आता है। उसकी लिस्ट बना लें और उस पूरे सामान को एक जगह इकट्ठा कर लें। ये मैंने ये है ना घर तो बना लिया है, अब मैंने इसमें थोड़ा डिज़ाइन भी बना दिया और ये ऊपर मुंह बनाया है, नाक कान वगैरह बना दिए हैं। और ये जो देव प्रबोधिनी एकादशी है, इस दिन से सारे शुभ कार्य प्रारंभ हो जाते हैं, जैसे शुभ विवाह है, गृह प्रवेश है मकानों का, क्योंकि चार महीने के भीतर जो होते हैं ना हमारे देव सोनी एकादशी से लेकर devuthani ekadashi तक सारे शुभ कार्य बंद रहते हैं। तो devuthani ekadashi को देव प्रबोधिनी एकादशी भी कहा जाता है। और devuthani ekadashi के दिन तुलसी जी का विवाह शालिग्राम भगवान से कराना बहुत ही शुभ माना जाता है। फ्रेंड, जिनके कन्या होती है वो तो तुलसी जी का विवाह करें, इससे उन्हें बहुत लाभ होता है। लेकिन जिनके कन्या नहीं है तो कन्यादान सबसे बड़ा दान माना गया है। तो आप तुलसी जी का विवाह कर लीजिए, आपको सबसे बड़ा दान का जो फल होता है वो आपको मिल जाएगा। देखिए, जिनके कन्या नहीं होती ना, वो तो तुलसी का विवाह अवश्य करें, इससे कन्यादान का जो सबसे बड़ा फल होता है वो मिल जाएगा। और जब हम देवता उठाते हैं, यानी कि संध्या के बाद जब देवता उठाए जाते हैं, तो उस समय बहुत सारे गीत गाए जाते हैं, जो कि मैंने वीडियो इसके दो डाल रखे हैं, तो आपको उनकी लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप वहाँ जाएं और उनके जो गीत होते हैं उनको गाएं, ज़रूर गाएं। और अब मैं बना रही हूँ हमारे भगवान विष्णु भगवान। अब विष्णु भगवान का क्या है कि हमें कोई मूर्ति नहीं बनानी है, सिर्फ एक आकृति होती है कि हाँ हमारे भगवान हैं, ये देव हैं। तो इसको आप इस तरह से बनाएं और कहीं-कहीं अलग-अलग जगह पे थोड़ा बदलाव आ जाता है, लेकिन ख़ास तौर से इसी तरह से जो है एक आकृति बनाई जाती है। और ये बनाने के बाद फिर आप बनाएंगे इसमें, देखिए मैं बना रही हूँ जैसे कि सातिया, जिसे कहते हैं सातिया जो होता है ना, हमारे यहाँ बहुत शुभ माना जाता है। हर शुभ काम में सबसे पहले हमारे यहाँ सातिये बनाए जाते हैं। तो सातिया शुभ और लाभ, जो कि धार्मिक या हिंदू धर्म में सबसे शुभ माने गए हैं। कहते हैं कि कार्तिक में तुलसी की पूजा का विशेष महत्व है। तो जो भी शुभ चिन्ह होते हैं भगवान के, जो भी हमारे हिंदू में शुभ चिन्ह होते हैं, उनसे हम भगवान के घर को सजाएंगे। जैसे हम अपने घर को सजाते हैं, घर में तुलसी का बेलड़ा लगाते हैं, ऐसे हम भगवान के घर में भी तुलसी का बेलड़ा बनाएंगे। तुलसी जी की पूजा की जाती है तो तुलसी का बेलड़ा बहुत ज़रूरी है। मतलब जितने भी शुभ चिन्ह होते हैं उनसे हम भगवान के घर को सजाएंगे। जैसे हम अपने घर में बहुत सारे पोस्टर लगाते हैं या फिर कोई पीस लाकर लगाते हैं, इस तरह से हम लगाएंगे। और फिर इसके बाद मैं बनाऊंगी कमल का फूल, क्योंकि भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी दोनों को ही कमल का फूल बहुत प्रिय होता है, तो मैं ये कमल का फूल बना रही हूँ। आज क्या सब शामिल रहते थे, तो कोई भी त्यौहार आता था मारने बनते थे, तो महिलाएं बहुत सुंदर सुंदर मारने बनाती थी। लेकिन अब धीरे धीरे ये कम होती जा रही हैं, लेकिन हमें फिर से इनको शुरू करना है। और ये हम महिलाओं की जिम्मेदारी सबसे ज़्यादा बनती है कि हम इनको फिर से एक नया आयाम दें, यानी कि फिर से शुरुआत करें। और ये मैंने बनाए हैं पैर, तो पैर कई घरों में पूरे परिवार के सदस्यों के बनाए जाते हैं, कई पुरुषों के ही बनाए जाते हैं, कई केवल बच्चों के बनाए जाते हैं। तो मैंने बनाए हमारे पुरुषों के बनाए जाते हैं। तो मैंने, मेरे दो बेटे हैं, एक देवर और एक पति, यानी कि आठ पैर और दो पैर जो है आने वाली पीढ़ी के लिए, क्योंकि आने वाली पीढ़ी का तो हमें ध्यान रखना है। तो देव प्रबोधिनी एकादशी में सबसे पहले देवता उठाए जाते हैं, फिर शुभ कार्य प्रारंभ होते हैं। तो इस दिन हमें अपने इस दिन को बहुत ही शुभ बनाना है। अच्छे अच्छे भजन गाएं, जो गीत गाए जाते हैं देवता उठाते समय वो गाएं, बधाई गाएं, यानी कि खूब एंजॉय करें, क्योंकि शुभ कार्य प्रारंभ होते हैं। अगर आपके घर में शादी है तो खूब अच्छे से उसको एंजॉय करें। हमारा पूरा मांडा बनके तैयार हो गया है। अब आप पूरी सामग्री और इकट्ठी कर लें, जिसका कि मैं आपको लिंक दे दूंगी, इसमें बता दूंगी कौन कौन सा सामान आपको चाहिए। और ये नीचे बनाए मैंने गाय के खुर, क्योंकि गाय की पूजा का विशेष महत्व होता है, तो इनमें गाय के खुर भी बनाए जाते हैं। और इस तरह पूरा मांडा बना के आप अपने देवताओं को उठाएं और खूब एंजॉय करें। और ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। राधे राधे, नमस्कार।